श्री गनेशाय नमह, अत श्री पद्म पुरानान तर्गत, माग मास महात्मिय उन्नी स्वाध्याय, वो पाचो कन्याएं इस प्रकार विलाप करती हुई बहुत देर प्रतीक्षा करके अपने घर लोटी. जब घर में आई तो माताओं ने कहा कि इतना विलम तुमने क्यूं कर दिया तब कन्याओं ने कहा कि हम किन्रियों के साथ क्रीला करती हुई सरोवर पर थी और कहने लगी कि आज हम ठक गई हैं और जाकर लेट गई. वह शिष्ट्री कहते हैं कि इस प्रकार आशे को छुपा कर वह विरह की मारी पड़ गई. उन्होंने घर में आकर किसी प्रकार की क्रीला नहीं की. वह रात्री उनको एक युग की समान बीती. सूर्य नारायन के उदे होते ही वह अपने आपको जीवित मानती हुई माताओं की आग्या लेकर बौरी पूजन करने वल कन्याएं वहाँ पर जाने लगी. उसी समय ब्राहमन भी स्नान करने के लिए सरोवर पर आया. उसके आने पर कन्याओं ने वाह वाह किया जैसे कमलिनी प्रातल काल सूर युदे को देखकर कहती हैं. उसको देखकर उनके नेत्र खुल गए और उस ब्रहमचारी के पास चली गई. आपस में एक दूसरे का हाथ पकड़ कर चारों तरफ से उसको घेर लिया और कहने लगी कि मूर्ख उस दिन तू भाग गया था लेकिन आज नहीं भाग सकता. हम लोगों ने तुमको घेर लिया है. ऐसे वचन सुनकर बाहपाश में बंधे हुए ब्राहमन ने मुस्कुरा कर कहा तुमने जो कुछ कहा सो ठीकी है परंतु मैं तो अभी विद्याभ्यास और ब्रह्मचारी हूँ. गुरु कुल में मेरा विद्याभ्यास पूरा नहीं हुआ है. पंदित को चाहिए कि जिस आश्रम में रहे उसके धर्म का पालन करें. इस आश्रम में मैं विवाह करना धर्म नहीं समझता. अपने व काम से धर्म के फल का प्रकाश होता है. ऐसा ही पंदित लोग और शास्त्र कहते हैं. हम काम सहित धर्म की अधिक्ता से आपके पास आई हैं. सो आप प्रिथ्वी के सब भोगों को भोगिए. उस ब्रहमन ने कहा कि तुम्हारा वचन सत्य है किन तुम्हें अपने व्रत को समा करके ही विवाह कर सकता हूं. पहले नहीं कर सकता तब वे कन्याय कहने लगी कि तुम मूर्खो. अनोखी ओशधी, ब्रहम बुद्धी, रसायन सिद्धी, अच्छे कुल की सुंदर नारिया तथा मंत जिस समय प्राप्त हो तब ही ब्रहन कर लेना चाहिए. कार्य को टालना अ जिधाता की चतुराई ही है. इस कारण आप हम लोगों के साथ गंधर्व विवाह कर लें. इनके ऐसे वचन सुनकर उस धर्मात्मा ब्राहमन ने कहा की व्रती रहकर इस समय विवाह नहीं करूंगा. मैं स्वयमवर की इच्छा नहीं करता. इस प्रकार उसके वचन सुनकर उ हो इस कारण पिशाचनी हो जाओ. ऐसे श्राप देने पर वह उसको छोड़कर अलग खड़ी हो गई. उन्होंने कहा कि हम निर्परादियों को व्रिथा क्यों श्राप दिया. तुम्हारी इस धर्मग्यता पर दिक्तार है. प्रेंग करने वाले से बुराई करने वाले का सु दोनों लोकों में नश्ट हो जाता है इसलिए तुम भी हम लोगों की साथ पिशाच हो जाओ. तब वे आपस की क्रोध से उस सरोवर पर पिशाच पिशाचनी हुगे और बस पिशाच पिशाचनी कर्थिन शब्दों से चिलाते हुए अपने कर्मों को भोगने लगे. वशि दुखी इन पिशाचों ने उनको देखा तो उनकी हत्या करने के लिए गोल बांध कर उनको चारों तरफ से घेर लिया. वे दनिधी ब्राहमन भी वहाँ पर आ गए और उन्होंने लोमश रिशी को साष्टान प्रनाम किया. वे पिशाच रिशी के सामने थहर न सके और दू यह सब ही श्राप मोहित होकर आपके सम्मुक खड़े हैं. आज इन बालकों का निस्तार होगा जैसे सूर्योदे से अंधेरे का नाश हो जाता है. वशिष्ट्री कहने लगे कि पुत्र के दुख से दुखी हुए. वे दनिधी ब्राहमन के ऐसे वचन सुनकर लोमश रिशी क के नेत्रों में जल भराया और वे दनिधी से कहने लगे कि मेरे प्रसाद से बालकों को शीग्र समृती पैदा हो, मैं उनका धर्म कहता हूँ जिससे इसका आपस का ज्यान विलीन हो जाएगा. एति श्री माग मास माहत्म्य उन्नीस्वा अध्याय समाक्त. हरे राम हरे राम राम राम हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे